गुड मारिंग आल अफ यू बच्चो आज हम पाट पढ़ रहे हैं सिखावन दोहा पाट है ये दोहा पाट है सिखावन माने सीखे के बाद या सिख्छा के पाट इसमें नौ दोहा दिया गया है और नौ दोहा जो है हमें किसी न किसी रुप में सिख्छा दे रहा है ग्यान दे रहा है या जो बड़े बुजूर्ग हैं उनके अनुभाओं को पेड़ी दर पेड़ी ग्यान का भंडार माना गया है और उसी को इस पार्ट में संकलित किया गया है पहला दोहा है का होगे के रात है घप्टे है अंधियार आसा और विश्वास के चलते हैं दिया बाद यहां आगे बात जो है कहते हैं कभी कहते हैं इस दोहे में हमें सीख दिया गया है कि कठीन चड़ों में भी हमें आसा और विश्वास का त्याग नहीं करने चाहिए विकट से विकट प्रिस्थिती में हमें आसा और विश्वास को कदापी नहीं छुड़ने जाहिए अगर कभी कहते हैं कि क्या हुआ जो रात है और चारो और घना अंधकार छाया हुआ है अगर चारो और घना अंधकार छाया हुआ है तो ऐसे कठीन समय में विकट समय में तुम्हें निरास नहीं होने चाहिए आसा और विश्वास का दीपक जलाना चाहिए या जलाया खने चाहिए अर्थात अपने मन में काव्यपूर्ण होने की आसा और विश्वास बनाए रखने चाहिए तभी हम जो है अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं इस प्रकार से कभी आगे बात कहते हैं आगे एके अगुन सवगुनला मिल्की मारत खाए गुर्तुल गुन वाला सुवा लोब करे फण। आगे कभी कहते हैं इस दोहे के मारधम से कि एक अउगुन जो है सौ गुनों को नष्ट कर देता है एक अगुन अगर है तो वो सौ गुनों को सहजिता के साथ नष्ट कर देता है आगे कभी कहता है कि एक ओगुन पलक जपकते ही सौगुनों को नश्ट कर देता है जैसे मीठे बोली बोलने वाला तोता जो है लालच में आकर किसी सिकारी के जाल में फंस जाता है अधा हमें ओगुनों से दूर रहना चाहिए आउगुनों से दूर रहना चाहिए और आगे कभी बात कहते हैं अगला दुखा है मीठ लबारी बोल के लबरा पाइमान पन संत्वंताहा सत बरहां सत जे परां आगे कभी कहते हैं कि सत्यवादी मनुस्य ही सच्चा मान सम्मान प्राप्त करता है लेकिन आगे यह भी बात कहते हैं कभी जो है जूठा मनुस्य भले ही मीठा जूठ बोल कर सम्मान प्राप्त कर लेता है किन्तु सत्यवादी विक्ती किन्तु सत्यवादी विक्ती तो सत्य की रक्षा के लिए हस्ते हस्ते अपने प्राणों को त्याग देता है वास्तों में वही सच्चा विक्ति जो है सच्चे सम्मान का अधिकारी होता है और आगे बाद कहा गया घाम चाओं के खेल तो हुवत रही थे रोज एगर संसो छोण के रद्दा नावात आखोज कभी कहते हैं इस दोहे के माध्धम से कि मनुस्या को सुख दुख के फेर में ना पढ़कर अपने लिए नए मारगा की तलास समय सा करते रहने चाहिए कभी कहते हैं कि धूप और शाया तो रोज ही आती जाती रहती है परन्तु इनके चिंता छोड़कर तुम्हें नए रास्ते की तलास करनी चाहिए अर्थात यह कहा गया कि जीवन में दुख और सुख तो आते ही रहते हैं पर मनुस्या को इनके फेर में ना पढ़कर आगे बढ़ने के लिए सेदेव प्यास करते रहना चाहिए हमेशा जो है प्यास करते रहना चाहिए आगे बात कहते हैं आगे कवी कहते हैं इस दोहे के मंधम से कि गुण हिन मनुस्या के जीवन को वेर्था बताई जया है कवी कहते हैं कि संसार में लाखों लाखों रंगों के फूल खिलते हैं किन्तु जो फूल जो है अपनी सुगंद नहीं विखेरता उसे वेर्थ ही जाना जाता है अर्थात ये बात कहा गया कि गून ही नवैक्ति का जीवन वैर्थ है इसलिए गूनकारी होने चाहिए वैक्ति को ज्यानवान होने चाहिए और आगे बाद कहा गया कभी जो है परुपकारी विक्ति को पूजी नहीं बताए जो परुपकार के लिए जीते हैं ऐसे विक्ति की हमें पूजा करने चाहिए ऐसे विक्ति को हमें प्रडाम करना चाहिए कभी कहते हैं कि जो विक्ष सभी को फूल और फल देता है जो विक्ष सभी को फूल और फल प्रदान करता है सभी को छायां प्रदान करता है ऐसे दानी पेन को जुक कर प्रडाम करना चाहिए अब थाथ परुपकार विक्ती का सदे हुई सम्मान करना चाहिए परकार विक्ती का सदे हुआ हमें प्रडाम करना चाहिए और आगे बात कहा गया ते किताब के संगबद गंगा बारूमीत एकरे बलमा दुनियाला पक्काले वे जीत आगे बात कहा गया इस दोहे के मध्धम से कभी बात कहते हैं कि पुस्तकों का महत्व क्या है जीवन में वो बताया गया है कभी कहते हैं कि तुम किताबों के साथ मित्रता का संबन जोड़ लो किताबों के साथ मित्रता का संबन जोड़ लो इन किताबों में भरे ग्यान के भंडार के बल पर तुम एक दिन इन किताबों में भरे ग्यान के भंडार के बल पर तुम एक दिन संसार पर विजय प्राप्त कर लोगे अर्थाद पुस्तकों को पढ़कर सफलता प्राप्त कर सकते हो और आगे बाद कहा गया है ठाढे ठाढे नहीं मिले ठीहा ठीखाना सार समुद कोत नदिया चले दौड़त पल्ला मार आगे कभी बात कहते हैं कि प्रास करने पर ही मनुष्य को सफलता प्राप्त होती है इसलिए जीवन में हमेशा किसी कार्या को किसी कार्या में सफलता रिजित करने के लिए में प्रासरत होने चाहिए प्रास करने चाहिए अर्धात कभी आगे पर कहते हैं कि एक इस्थान पर खड़े रहने पर मनुस्य को उसकी मंजिल उसका उद्देश से प्राप्त नहीं होती है नदी भी अपनी मंजिल समुद्र तक पहुँचने के लिए तेज गती से दोणती है अर्धात यह कि मनुस्य को अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रास करते रहना चाहिए तब ही कहीं जाकर वह जो है उनके प्रास का सफलता प्राप्त होगा मनुस्य जो है आगे बाद कहते हैं हे उच्छा मनमा कहू पाय बर कछू ग्यान का मनखे चाटी घलो पाही गुरु के मान आगे कवी कहते हैं कि ग्यानी सदेव समान प्राप्त करता है साथ ही काम के प्रती उत्साह के होने को भी महत्वपुर्ण बताया है अर्थात यदि मन में ज्यान प्राप्त करने का उत्साह है यदि मन में ज्यान प्राप्त करने का उत्साह है तो मनुस्य ही क्या नद्नी सी चीटी भी गुरु का सम्मान प्राप्त कर सकती है आसा यहां है कि ज्ञानी चाहे कोई भी हो सभी उसका सम्मान करते हैं सभी उसका सम्मान करते हैं ज्ञानी विक्ति का हमेशा सम्मान होता है तो बच्चो इपाठाथ के समापत हो गए धन्यवाद